हे एवरीवन, मैं हूं सुनील और स्वागत है आपका Ecommerce with Sunil चैनल के ऊपर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप, आप dhani वेबसाइट के ऊपर किस तरीके से एज अ सेलर जुड़ सकते हैं। Complete step by step process जानेंगे हम लोग, किस तरीके से हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, ये सभी चीज़ को हम लोग समझेंगे इस वीडियो में। सो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा सो that आप कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना करें। So without further ado let's get started. तो लिंक मैंने दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, सिंपली उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको ये वाला पेज मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आना है और यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस मैं पूरा बताऊंगा, आपको ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ना नाम एंटर करना है, तो यहाँ पे हम नाम एंटर कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको registered as retailer, manufacturer, wholesaler जो भी है आपका है, अगर मैन्युफैक्चरिंग है, रिटेलिंग है, तो आपका मान लीजिए बहुत सारा प्रोडक्ट्स में आप डील कर रहे हैं, किसी का मैन्युफैक्चरिंग है और किसी का होलसेलिंग है, यहाँ पे एक ही ऑप्शन यहाँ पे चूज़ करना है, तो आप यहाँ पे होलसेलर ही सिलेक्ट कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी अपना डाल देना है, ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर डाल दीजिए। अल्टरनेट नंबर ऑप्शनल है, आप छोड़ सकते हैं इसको। नेक्स्ट आपको यहाँ पे अपना स्टेट और सिटी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे मेन कैटेगरी, मेन कैटेगरी में आपको जैसे home and kitchen, women accessories, men beauty, stationeries, बहुत सारा यहाँ पे कैटेगरी मिलता है। आपका जो भी रिलेवेंट कैटेगरी है उसको यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको ऑनबोर्डेड बाय में आपको सेल्फ सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे जीएसटी नंबर हमको डालना है। जीएसटी नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पे upload GST certificate, GST certificate को यहाँ पे अपलोड करना है। जीएसटी सर्टिफिकेट आप इमेज के फॉर्मेट में या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में दे सकते हैं। तो नेक्स्ट आपको यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालना है। पैन कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करिएगा और आपका पैन कार्ड जो कि बिजनेस पैन कार्ड है उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। ठीक है, प्रोप्राइटर के केस में आपका जो खुद का पैन कार्ड होगा उसी को आप यहाँ पे देंगे। नेक्स्ट है आपका name as per PAN card, आपका पूरा नाम जो कि पैन कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है उसी को यहाँ पे देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एमएसएमई सर्टिफिकेट आपको डालना है। अगर आपने एमएसएमई सर्टिफिकेट अप्लाई नहीं किया तो मैंने एक लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे मैंने मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है किस तरीके से आप एमएसएमई सर्टिफिकेट ले सकते हैं, तो उस, उस वीडियो को जरूर एक बार देख लीजिएगा। तो एमएसएमई सर्टिफिकेट है तो ठीक है, आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। इसके बाद यहाँ पे जो है आपका अपलोड कैंसल चेक, इसको ये ज़रूरी है। आपका जिस बैंक में करंट अकाउंट है उस बैंक का आपको यहाँ पे कैंसल चेक देना है, तो कैंसल चेक का आपको पीडीएफ या फिर इमेज आप अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ तो यहाँ पे एवरेज मंथली स्टॉक काउंट देना है, जितना आपके पास स्टॉक रहता है two thousand, three thousand, five thousand जो भी है आपके पास यहाँ पे एंटर कर दीजिए। सिंपली एक नंबर आपको यहाँ पर डालना है, कुछ नहीं करना है यहाँ पे। सिलेक्ट अमाउंट डिफरेंस रेंज, ठीक है, तो मिनिमम प्राइस कितना से शुरू होता है आपका, जैसे मान लीजिए हमारा प्रोडक्ट मिनिमम प्राइस फिफ्टी से शुरू होता है, ठीक है, तो फिफ्टी रुपीज़ हम यहाँ पे सेट करेंगे। And select maximum range, for example मेरे पास दो दो हज़ार तक का प्रोडक्ट है, ठीक है, तो ये इसको इस तरीके से हम यहाँ पे डालेंगे। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे बैंक नेम डालना है, जो भी करंट अकाउंट है उसका नाम डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल जैसे हम एक्सिस बैंक डालेंगे।
उसका आईएफएससी कोड डालेंगे। नेक्स्ट का bank account name, bank account name अगर आपका कंपनी का कंपनी के नाम से है तो कंपनी का नाम डालिएगा, आपके नाम से है तो आपका नाम यहाँ पे डालिएगा। इसके बाद बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है आपको। नेक्स्ट आपका बैंक अकाउंट टाइप यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सेविंग आप डाल रहे हैं यहाँ पे करंट डाल रहे हैं तो हम करंट डालेंगे तो करंट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप, आपको एक पासवर्ड चूज करना है, यहाँ पे भी आपको सेम पासवर्ड को एंटर करना है। लास्टली इस बटन को आपको टिक करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। मैं आपको पूरा ये फिलअप करके नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ।
A few moments later.
तो यह सारा इन्फॉर्मेशन हमने फिलअप कर दिया है। अब हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे लॉग आउट हो जाएंगे। आपको फिर यहाँ पे जाके फिर साइन इन करना है। जो ईमेल आईडी पासवर्ड आपने रजिस्टर करने के टाइम डाला था उसी को आपको डाल के यहाँ पे साइन इन करना है। तो साइन इन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे साइन इन करते ही आपको पिकअप एड्रेस अपना डालना है, जिस लोकेशन से आप पिकअप देना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम पिकअप एड्रेस डाल देते हैं। कंट्री यहाँ पे सिलेक्ट करिएगा, ठीक है। फुल नेम डालना है आपको, तो यहाँ पे सिंपली कंट्री सिलेक्ट करिए, फुल नेम अपना डाल दीजिए। इसके बाद मोबाइल नंबर डालिए, इसके बाद पिन कोड आपको डालना है और कंप्लीट एड्रेस होना चाहिए आपका, जो भी लोकेशन है एग्जैक्ट यहाँ पे डालिएगा, लेन कौन सा है, लैंडमार्क क्या है, वो सारा चीज़ यहाँ पे मेंशन करिएगा। स्टेट सिटी हो गया। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस टाइप हो जाएगा हमारा होम एंड ऑफिस, तो यहाँ पे जो भी आपको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। एड्रेस एंटर करने के बाद सिंपली ऐड दिस एड्रेस पे क्लिक कर दीजिए। अब आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, आपने सामने सारा डिटेल्स अभी डाल दिया है। अब ये पेंडिंग में चला जाता है। आप आपने जो भी इंफॉर्मेशन डाला है वो सारा को वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद देखा जाएगा आपका जो पिकअप लोकेशन है वो उनके लिस्ट में है कि नहीं। अगर है तो फिर आपको अप्रूवल मिल जाएगा, अगर नहीं है तो फिर आपको एक मेल आ जाएगा जिस पे मेंशन होगा कि आपका पिन कोड यहाँ पे सर्विसेबल नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोड करने का यहाँ पे दिखा रहा है स्क्रीन, बट इसको आप एसेस नहीं कर पाएंगे जब तक आपका ये अप्रूवल नहीं हो जाता। तो ये था कंप्लीट रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। अगर आप कोई भी इशू फेस कर, करते हैं तो आप इनको इनके सपोर्ट को कांटेक्ट कर सकते हैं। सिंपली आपको एक मेल कर देना है supplier support at the rate Dhani dot com के ऊपर, तो एक दिन के अंदर में ये रिप्लाई कर देते हैं। क्योंकि ये नया प्लेटफॉर्म है तो बहुत कुछ हमको यहाँ पे सीखना है। तो जो लिस्टिंग का प्रोसेस होता है आगे आने वाले वीडियोस में हम सीखेंगे किस तरीके से किया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए सो that आगे आने वाले सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। Thank you for watching, keep selling, keep smiling.
Update रहने के लिए आप नीचे जो टेलीग्राम का ग्रुप दिया गया है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम सारा अपडेट्स पोस्ट किया करेंगे। आप जितने भी सेलर्स हैं आप सभी एक दूसरे का जहाँ पे हेल्प कर पाएँ एक दूसरे का, और कोई भी इशू आता है तो हाईलाइट कर पाएँ। वीडियो में अगर आपको थोड़ा भी वैल्यू लगा वीडियो पे, वीडियो को जरूर लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आगे आने वाले सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। So that is all for today, thank you for watching.